Hello student, welcome to my YouTube channel AK MtCourse. आज मैं class 9th का chapter 9 area of parallelogram and triangles का exercise 9.3 का question number 4 बताने जा रहा हूँ। तो क्वेश्चन नंबर 4 बोल रहा है कि इन फिगर बिलो, पहले फिगर को देख लेते हैं एक नज़र, उसके बाद पढ़ते हैं क्वेश्चन को। बोल रहा है कि ABC and ABD are two triangles on the same base AB। ठीक, बात को समझिएगा, एक एक ट्रायंगल है ABC, ठीक, ऊपर वाला अपवर्ड जो ट्रायंगल है ABC, और दूसरा जो ट्रायंगल है देखिए डाउनवर्ड में देखिए ABD triangle. दो ट्रायंगल्स हैं जो कि स्थित हैं, स्थित मतलब जो कि टिके हुए हैं सेम बेस पर, ठीक, AB है, मतलब इन दोनों ट्रायंगल में AB हमारा क्या है, सेम बेस है, यानी कॉमन है। ठीक, चलिए उसके बाद बोला है कि इफ, यदि कोई लाइन सेगमेंट CD, ठीक, कोई लाइन सेगमेंट है CD, या देख देख सकते हैं आप कि CD है, ठीक, जैसे सी सी से डी तक ज्वाइन किया हुआ है इस फिगर में, वो बाइसेक्ट हो रहा है, is bisected by A B at O, मतलब ए बी के द्वारा, बाई मतलब द्वारा बाइसेक्ट किया जा रहा है सी डी को। ठीक, तो ए बी जो हमारा ये जो साइड है वो सी डी साहब को बाइसेक्ट कर रहा है एट ओ पॉइंट पर। ठीक, सीधे सीधे बात है, यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि सी डी is bisected, मतलब सी डी जो है वो ए बी के द्वारा विभाजित हो रहा है ओ पॉइंट पर। ठीक, तो विभाजित मतलब यानी बाइसेक्ट मतलब जितना हमारा ओ सी होगा उतना हमारा ओ डी होगा। ठीक, चलिए उसके बाद हमको शो करना है, अगर ऐसा कंडीशन है कहीं फिगर में तो हमको शो करना है कि area of triangle ABC, मतलब ABC जो अपवर्ड वाला जो ट्रायंगल है उसका एरिया जो इक्वल होगा is equal to area of triangle ABD। जो ABC का जो ट्रायंगल है उसका एरिया किससे इक्वल होगा, ABD triangle से। मतलब कहने का मतलब है कि अपवर्ड वाला ट्रायंगल ABC और डाउनवर्ड वाला ट्रायंगल, मतलब नीचे ऊपर वाला, आप देख सकते हैं कि इन दोनों का हमको जो ट्रायंगल का एरिया है वो इक्वल करना है, हमको प्रूव में यही करना है। आइए प्रूव करते हैं। सबसे पहले गिवन डाटा लिखना पड़ेगा आपको। ठीक, गिवन में दिया क्या है, तो गिवन हम लिखते हैं, लाल पेन से सॉल्व करते हैं इसको। बोला है कि ABC and, समझिएगा ABC अपवर्ड वाला एंड ABD डी, ठीक, are on the same base, same base, same base क्या हमारा AB है। ठीक, चलिए ठीक, यहाँ तक तो समझ में आ गया। उसके बाद देखिए AB ना इस CD को बाइसेक्ट कर रहा है, मतलब हमारा क्या हो जाएगा OC equal to, मैंने पहले यहाँ पास बताया था कि OC equal to OD होगा हमारा, ठीक हुआ। चलिए अब आइए टू प्रूव करते हैं जो हमको प्रूव करना है।
टू प्रूव। रखा मैंने नीला पेन है लेकिन चल काला रहा है, ठीक। Prove, P R O V E, ठीक। टू प्रूव हमको क्या करना है कि area of triangle, area of triangle A B C is equal to area of triangle A B D, ठीक। मतलब अपवर्ड वाला जो ट्रायंगल है ए बी सी, उसका एरिया किसके साथ इक्वल होगा, ए बी डी ट्रायंगल के साथ इक्वल होगा, ठीक। चलिए अब हम प्रूव में बिल्कुल टाइम नहीं लेंगे, डायरेक्ट प्रूव कर दे, प्रूव कर देते हैं, ठीक। चलिए प्रूव, प्रूव। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये ए बी ए, यहाँ तो पढ़ना भी मुश्किल हो रहा है, ए डी बी सी, ठीक। ए डी बी सी जो है एक प्रकार का क्वाड्रिलेटरल है, ठीक। और ये इन दोनों जब इंटरसेक्ट हुए हैं, मतलब अगर कहें यानी बाइसेक्ट हुआ है, तो यहाँ पास टोटल कितने ट्रायंगल्स बने हैं, चार ट्रायंगल्स बने हैं। तो चारों ट्रायंगल्स को हम अगर नाम लेंगे तो क्या लेंगे, A O D, D O B, D O B, B O C. दुनिया भर का कंफ्यूजन है इसमें, इसलिए हम सोच रहे थे कि क्यों ना इसको पर्टिकुलरली कोई नाम दिया जाए कि इस ट्रायंगल को हम ट्रायंगल नंबर वन बोलेंगे, इसको हम टू बोलेंगे, इसको हम ट्रायंगल नंबर थ्री बोलेंगे, इसको ट्रायंगल नंबर फोर बोलेंगे। अब कैसे बोलेंगे, देखिए ट्रायंगल नंबर फर्स्ट को क्या बोलेंगे आप, अब ऐसे मत बोल दीजिए कि ट्रायंगल नंबर यहाँ फर्स्ट है, मतलब आपको एग्जाम में बताना पड़ेगा, या आप ऐसे भी यहाँ कर सकते हैं, ठीक। फिगर में कर दिया मतलब जो चेकर होगा कॉपी है वो समझ जाएगा, ठीक। मतलब ट्रायंगल नंबर वन हम किसको प्रदर्शन कर रहे हैं, ए ओ डी वाले ट्रायंगल को, ठीक। चलिए ये हमको कर दिया, हमने कर दिया, ठीक। अब इससे क्या होगा, हमको क्वेश्चन सॉल्व करने में डाउट कम आएगा, ठीक। चलिए आइए सॉल्व करते हैं। तो प्रूफ में सबसे पहले हम देख रहे हैं कि हमारा जो एज, हमारा जो ओ सी है वो ओ डी के साथ इक्वल है, ठीक। जो ऊपर वाला ओ सी है वो ओ डी, ओ डी के साथ इक्वल है। इक्वल है क्यों इक्वल है, क्योंकि हमारा जो ओ है वो मिड पॉइंट है, ठीक। रीजन भी आपको लिखना पड़ेगा कि because, ठीक, O is the mid point of C D, ठीक। सी डी का जो मिड पॉइंट है क्या है, हमारा ओ है, ठीक। अब आप बोलेंगे कि इसका हमको ज़रूरतें नहीं है, लेकिन ज़रूरत पड़ेगा इसको, इसमें कुछ ज़रूरत ना पड़ेगा, हमको ओ का ज़रूरत पड़ेगा। ओ का ज़रूरत पड़ेगा, कैसे पड़ेगा, क्योंकि ये मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट का बहुत ही इसमें इंपॉर्टेंट रोल है। चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले ले रहे हैं हम ट्रायंगल नंबर, ट्रायंगल नंबर नहीं, हम ले रहे हैं ए सी डी ट्रायंगल को, ठीक। अगर मैं बात करूँ in triangle ए सी डी वाले ट्रायंगल को, ठीक। बात को यहाँ पर समझिएगा, ए सी डी वाले ट्रायंगल मतलब लेफ्ट वाले जो ट्रायंगल, यहाँ पास मैं एक बार कलर कर देता हूँ, यहीं पास आपको मेन फंडा समझ में आ गया तो, तो ठीक, नहीं वरना आपको डाउट पर डाउट आते रहेगा, ठीक। ये जो ब्लैक हमने कलर किया है इधर ए सी डी वाले ट्रायंगल को, इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो हमारा जो आपको कुछ दिख रहा है, कुछ दिख रहा है, ओ ए हमारा क्या है, एक प्रकार का मीडियन है। क्यों मीडियन है? क्योंकि हमारा सी डी को अगर बात करें, ओ जो है उस पर मिड पॉइंट है सी डी पर, इस ट्रायंगल का बेस क्या है हमारा, सी डी ही तो है भाई। ए सी डी ट्रायंगल का बेस क्या है हमारा, सी डी है, और सी डी को मिड कौन किया है, ओ, और ए से ओ ज्वाइन किया तो क्या बना, एक प्रकार का मीडियन बना। ये चूंकि आप समझ चुके होंगे मैं कहना क्या चाहता हूँ। तो यहाँ से हमारा जो हमारा ओ ए होगा एक प्रकार का मीडियन का काम करेगा, is the median. Median कैसे बनता है, जब बेस को अगर कोई पॉइंट जो कि मिड में रहता है, कोई ये समझे कि किसी भी ट्रायंगल पे, ठीक, उसका अगर कोई मिड पॉइंट दिया हुआ है, ठीक, उस मिड पॉइंट से अगर यहाँ पास अगर ऐसे टच कराते हैं, जैसे आप पास देख रहे हैं कि जो तीसरा एंगल है वहाँ पास अगर ऐसे ज्वाइन कराते हैं तो ये क्या एक, एक प्रकार का मीडियन का काम करता है, ठीक। तो ओ ए is a median, ठीक। तो जब मीडियन होगा तो आपको बता दूं कि जो एक बड़ा सा ट्रायंगल में अगर कोई मीडियन पड़ गया, ठीक, मतलब समझिए कोई कोई मान लीजिए कि यहाँ पास हमारा क्या है, एक प्रकार का लड्डू है, इसमें कोई मीडियन पड़ गया तो दो टुकड़े में बढ़ जाएगा। मीडियन मतलब क्या है, मान लीजिए चाकू ही है, ठीक, तो चाकू हमारा क्या है, एक प्रकार का मीडियन है, ऐसे इस पर रखेंगे, ठीक, तो दो टुकड़े में बढ़ जाएगा। तो जो दोनों टुकड़ा होगा, अगर वो चाकू अगर मिड में गिरेगा, इन इस लड्डू के अगर एकदम सेंटर पॉइंट पर गिरेगा, जैसे यहाँ पर सेंटर क्या है, वो है, तो ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा और दोनों का जो एरिया होगा वो इक्वल होगा, ठीक। चलिए, जो मतलब जो क्वांटिटी होगा दोनों का वो इक्वल होगा। तो यहाँ पास हमारा एरिया की बात कर रहा है, तो यहाँ पास हम क्या लिखेंगे कि area of triangle number first is equal to area of triangle number fourth, ठीक। ए सी डी में दो ट्रायंगल है, ट्रायंगल नंबर वन और ट्रायंगल नंबर फोर, इन दोनों का जो एरिया होगा वो इक्वल हो जाएगा, इक्वेशन फर्स्ट। सिमिलरली, बहुत अच्छा चीज़ है, मेरे को बहुत मज़ा आता है इसको बोलने में, सिमिलरली, चूँकि स्पेलिंग हमसे नहीं बनता है लेकिन काम चला लेते हैं। चलिए ए देखिए, अब ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, अब कौन सा ट्रायंगल, जैसे हमने लेफ्ट साइड वाला ट्रायंगल लिया था वैसे अब हम राइट वाले साइड का जो ट्रायंगल है उसको लेंगे, ठीक। राइट साइड वाले ट्रायंगल को आप क्या बोलेंगे, बी सी डी ट्रायंगल, ठीक। तो इसको मैं कलर नहीं करूंगा क्योंकि खुद से अलग टाइप का कलर दिख रहा है रेड कलर में, ठीक। तो अगर बात करें हम बी सी डी ट्रायंगल में, तो हमारा ओ बी क्या है, एक प्रकार का मीडियन है। तो जब मीडियन है तो जो ट्रायंगल नंबर टू होगा ट्रायंगल नंबर थ्री के साथ इक्वल हो जाएगा, सीधे सीधे बात है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे कि B C D triangle Triangle number B C D में हमारा जो ओ बी है वो क्या काम कर रहा है, एक मीडियन का काम कर रहा है। तो अगर मीडियन का काम कर रहा है तो दो ट्रायंगल में डिवाइड करेगा, एक मीडियन किसी भी पर्टिकुलर बिग ट्रायंगल को तो डिवाइड करेगा, तो हमारे जो दो दोनों ट्रायंगल होंगे आपस में इक्वल हो जाएंगे, मतलब उनका एरिया इक्वल होगा, ठीक। चलिए, तो area of triangle number second, नहीं नहीं third, triangle number third is equal to area of triangle number second, ठीक। अब आप बोलेंगे कि आपने यहाँ पास सेकेंड क्यों नहीं लिखा, तो हम इसको भी रीज़न देंगे, आप टेंशन ना लीजिए, हम इसका भी रीज़न देंगे। अब रीज़न देने के लिए कुछ बचा ही नहीं है, क्योंकि मैंने पहले ही गलत कर दिया। गलत हमने ये किया है कि यहाँ पास हमको ट्रायंगल नंबर टू लेना है, यहाँ पास ट्रायंगल नंबर थ्री लेना है। अब हम रीज़न देंगे कि हमने ऐसा क्यों किया, ठीक। इसके लिए क्षमा चाहता हूँ, मैंने थोड़ा सा गलती कर दिया था। यहाँ पास area of triangle number two लेंगे और यहाँ पास area of triangle number three लेंगे, ठीक। क्यों, इसका रीज़न बहुत बड़ा रीज़न है, इसको मैं ज़रूर दूंगा, ठीक। चलिए हमारा क्वेश्चन टू, अब मैंने गलत कैसे किया ये भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक। अब हमको ज़रूरत क्या है, समझिएगा बात को, यहीं पास मेन फोकस कीजिएगा। हमको ज़रूरत है एरिया ऑफ ट्रायंगल ABC का, ABC ट्रायंगल का, ठीक। तो इस ABC ट्रायंगल का एरिया कैसे निकलेगा, ठीक। तो बहुत लोग के दिमाग में तो यही आ रहा है कि सर सीधे सीधे फार्मूला लगाइए one by two base into height, निकल जाएगा एरिया। लेकिन बहुत जन के दिमाग में ये भी आएगा कि अगर हम, समझिएगा बात को, इन ट्रायंगल नंबर फोर और ट्रायंगल नंबर थ्री को ऐड कर दें तो आ जाएगा एरिया। ये कॉमन सेंस की बात होता है, चूंकि ट्रायंगल में ऐसे ही होता है, ठीक। तो अब बताइए, हम हमने यहाँ पर जो गलती किया था इसके लिए क्षमा चाहता हूँ। अब हमको ऐड करना, समझिएगा बात को, अगर मैं कहूँ यहाँ पास कि adding equation first and second, ठीक, तो आप कैसे ऐड करेंगे? अब लेफ्ट का राइट में थोड़ी ऐड कर देंगे भाई, लेफ्ट का लेफ्ट में ना ऐड करेंगे। तो अगर मैं यहाँ पास इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है ना, समझिए बात को, लेफ्ट साइड में इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है, अब नीचे मैं इक्वेशन नंबर थर्ड लिखा था जो कि मेरे से गलती हो गई, और इन दोनों को ऐड करता तो क्या बनता है? अब ट्रायंगल नंबर फर्स्ट और ट्रायंगल नंबर थर्ड को ऐड कर लेंगे आप, नहीं कर पाएंगे, नामुमकिन है, ठीक। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर ट्रायंगल नंबर टू लिखा, थोड़ा सा मेरे को रिमाइंडर आया, ठीक। चलिए चलिए, तो अगर मैंने गलती कर दिया तो उसको सुधार भी दिया, ठीक। तो इसलिए मैंने यहाँ पास ट्रायंगल नंबर टू लिखा है, ताकि हम जब ट्रायंगल नंबर वन और ट्रायंगल नंबर टू को ऐड करें तो हमारा पूरा का पूरा ट्रायंगल ए बी डी बन जाए।
वैसे ही राइट साइड में अगर देखा जाए तो ट्रायंगल नंबर फोर और ट्रायंगल नंबर थ्री को जब ऐड करेंगे तो आपका सवाल ए बी सी ट्रायंगल कैसे आएगा, तो ए बी सी ट्रायंगल जो है वो इन दोनों ट्रायंगल को ऐड कर देने पर आ जाएगा, ठीक। इसलिए मैंने हमको करना है ये चीज़। तो यहाँ पास हम adding equation first and second को जब ऐड करेंगे तो area of triangle number first plus area of triangle number second is equal to area of triangle number third plus area, यहाँ फोर्थ भी लिख सकते हैं। यहाँ देखिए अब यहाँ पास एक, यहाँ पास आपको एक नया चीज़ बता दूँ, यहाँ पास ट्रायंगल नंबर सेकंड भी डाल सकते हैं पहले, यहाँ पास ट्रायंगल नंबर फर्स्ट को सेकंड में भी डाल सकते हैं। मतलब जोड़ने में क्या है कि अब देखिए अब टू प्लस फाइव जोड़िए या फाइव प्लस टू जोड़िए, एक ही तो चीज़ है, ठीक। तो वही चीज़ है, यहाँ पास triangle number three plus triangle number four भी कर सकते हैं, कोई इसमें फ़र्क नहीं है। Triangle number four plus triangle number three, ये आप पर डिपेंड करता है आप क्या करते हैं, ठीक। तो अब हमने यहाँ पर ट्रायंगल नंबर फर्स्ट को ट्रायंगल नंबर सेकंड को जोड़ा है तो क्या आया, इन दोनों को जोड़ा तो क्या हमारा बना, ए बी डी बना कि नहीं बना। फर्स्ट नंबर ट्रायंगल और सेकंड नंबर ट्रायंगल को जब जोड़ेंगे तो ए बी डी ट्रायंगल बनेगा, ठीक। तो हमारा क्या बना यहाँ पास, area of triangle A B D, A B D is equal to area of triangle. अब ट्रायंगल नंबर थर्ड और फोर्थ को जोड़िए, थर्ड और फोर्थ को क्या बनेगा, ए बी सी बन जाएगा, ठीक, ए बी सी। तो हमको इक्वल में क्या लाना था, area of triangle A B C is equal to area of triangle A B D. तो देखिए आपको एक चीज़ और बता दूँ कि हमने यहाँ पास एल एच एस को समझिएगा, अब आर देखिए ये चीज़ क्वेश्चन में आप देखेंगे तो ये आर एच एस में होगा, यहाँ पास हमने एल एच एस में ला दिया, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बहुत इंपॉर्टेंट जो बता रहा हूँ कि इक्वेशन जो होता है लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट में लिख सकते हैं, फर्क इतना पड़ता है कि साइन देखना पड़ेगा आपको, ये ना कि इधर माइनस लगा दिए इधर माइनस लगाना भूल गए। अब देखिए यहाँ पास दोनों पॉजिटिव साइन था तो यहाँ पास भी दोनों पॉजिटिव ही साइन है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप लिखना चाहते तो यहाँ पास एक शब्द यूज कीजिएगा और ओ आर, उसके बाद आप लिख दीजिएगा area of triangle A B C is equal to area of triangle A B D, hence proof. Thank you. Video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एक लाइक कीजिए और इस गलती के लिए हमको क्षमा कीजिए। जय हिंद, जय भारत।